आप लोगों का स्वागत है। और जैसा कि आप देख रहे हो ये पपीते का पेड़ है और ये देखना आप, ये जो पपीते का दूध है दोस्तों, जो पपीते का दूध देख रहे हो, इस पपीते के दूध से आप अपने दाद खाज खुजली को दूर कर सकते हो। तो ये जो मैं आपको आज ये प्रयोग बताने वाला हूँ, जो ये नुस्खा बताने वाला हूँ, ये बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा है। दाद खाज खुजली पुराने से पुरानी, कितनी भी पुरानी, उनको जड़ से दूर करने में ये नुस्खा बहुत ही कारगर है। इस नुस्खे में दोस्तों कुछ बातों का ध्यान आपको रखना पड़ेगा जो मैं आपको अभी बतलाता हूँ। दोस्तों अगर आप लोग मेरे इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ हो सके तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि आप लोगों के लिए मैं ऐसे वीडियोस लाता रहूं और देसी नुस्खे, आयुर्वेदिक जो तरीके हैं मैं आपको बतलाता रहूं और आप लोगों को फ़ायदा पहुंचाता रहूं। तो दोस्तों आप ये जो दूध देख रहे हो, आपको करना क्या है, आपको इसका दूध लेना है। जिस तरह मैंने लिया ऐसे ऐसे आप इसको ले सकते हो, उंगलियों से भी ले सकते हो या फिर चम्मच में भी ले सकते हो। थोड़ा सा दूध लेकर आपको अपने दाद वाले, जहाँ पर आपको दाद है, खाज है, खुजली है, जैसे मानो आपको यहाँ पर खुजली है, आप लेकर इसे उस जगह पर लगा दो। और दोस्तों एक बात का ध्यान रहे, ये दूध आंखों में नहीं लगना चाहिए और ये दूध को बहुत ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना है। बस थोड़ा सा इतना ही लो कि वो जगह बस भीग जाए, इतना ही आपको लगाना है इस दूध को, क्योंकि दोस्तों ये दूध बहुत पावरफुल होता है। अगर बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करोगे तो ये चमड़े को जला भी सकता है। तो इसको लेकर हल्का सा बस दाद वाद खाज खुजली वाले जगह पे इसे लगा देना है। इतना लगाना है कि बस वो जगह भीग जाए और उसको 2 घंटे तक छोड़ देना है दोस्तों। और एक बात का ध्यान रखिए, इसे लगाकर भूल मत जाना, इसे लगाकर 2 घंटे के बाद आपको उस जगह को धो लेना है। दोस्तों ये जो उपाय है, ये जो नुस्खा है, ये पुराने से पुराने दांत खाज खुजली को जड़ से उखाड़ कर ये फेंक देगा 5 से 6 बार लगाने में ही। तो दोस्तों इस नुस्खे को आप आजमा सकते हो और आप अपने जो खुजली है, जो दाद है, दाद दोस्तों ये दाद खाज खुजली बहुत बड़ी बीमारी नहीं है, लेकिन अगर इसका इलाज न किया जाए तो ये फैलते हैं। बहुत लोगों को मैंने देखा है कि दाद उनकी, खुजली उनकी इतनी बढ़ गई कि पूरी बॉडी में बढ़ने लगती है, फिर सुई लेना पड़ता है, इलाज कराना पड़ता है, महंगी महंगाई दवाई। तो दोस्तों बीमारी तो बीमारी होती है, तो उसे ख़त्म कर देना जितना जल्दी हो सके वो बेहतर होता है। तो दोस्तों पपीते का ये दूध आप इस्तेमाल कर सकते हो अपने दांत खाज खुजली में और आप अपने रोग से निजात पा सकते हो। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना। कुछ भी सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर मुझसे पूछ सकते हो और सब्सक्राइब किए बिना मत जाना। और दोस्तों आप लोगों का दिन शुभ हो, भगवान आप सभी लोगों की जो सेहत है उसका ख्याल रखें। धन्यवाद दोस्तों।